Netic ta यानि moral और media इन दोनों में आपके हिसाब से क्या तारलुःफ है और अगर है तो कितना है और किस corresponding के हिसाब से इनके मीच में एक mixture बनके दुनिया के सामने आना चाहे है आपकी कार आए देखे बात तो बहुत simple है कि जो clear cut ad space है चाहे print media हो या चाहे कोई television channel हो उसके अंदर जो ad space है वो ad space में ad चल रही है उसके अंदर भी कुछ morals होने चाहिए उसके अंदर भी ऐसा नहीं है कि without any morals बस बेचना है तो कुछ भी करके बेचो अब यहाँ क्या मामला है कि जब content पर हम आते हैं और जैसे के कमलेश जी ने बताया कि individual actor से लेकर political parties तक कई लोग इस media को control करते हैं लेकिन इससे उपर उठकर और बड़ा picture देखते हैं तो हम देखते हैं कि कई सारी lobbies हैं जो कई चीज़ें चाहती हैं कि वो promote हो society में जैसे alcohol की मिसाल आपने खुद दी तो हम यह देखते हैं कि इसके अंदर हम सब क्या करें इसलाम ने तो यह बताया है कि यह सब चीज़ तो दूर की बात paid news देना दूर की बात paid content उस तरह का कोई चीज़ को represent करना किसी news item में वो तो बहुत दूर की बात सभी मुस्लिम के अंदर हदीस आला के रसूल महमस्लासम ने कहा के कफा बिल्मर इकदीबन अईयुहद दिता भी कुल लिमा समिया एक शक्स के जूटे होने के लिए इतना ही काफी है कि जो भी सुनता है बयान कर देता है मतलब कि सुनने के बाद एक स्टेज होता है चेक करना वेरिफाइ करना वो चीज सही है गलत है बिकाओ होना वो तो बहुत बूर की बात है बात यह है कि सिर्फ सुनी सुनाई बात है जो कई बार ब्राडकास्ट हो जाती है कई बार जो कुछ निउस पर्टिकलर मेथट से मिलती है उसे broadcast का दिया आता है उसकी authenticity verify किये बगेर बाद में आगे पता चला कि कितने सारे लोगों को नुकसान पहुंचा कितने सारे लोगों की इज़त खराब की गई धर्मों के तालुक से गलत बात कही गई लोगों के तालुक से गलत बात कही गई इससे बहुत बड़ा नुकसान हो और यह बहुत बुन्यादी morality है कि सच जैसे बहुत rightly कहा कि सच बात पहुंचे सचाई पहुंचे और यह सचाई का साथ देना यह हम सब के लिए बहुत जरूरी है ताकि एक अच्छी society create हो और सही morals की तरफ एक society बढ़े